तो भाई मैं अपनी पूरी वीडियो बना चुका हूँ, अपलोड करने के लिए रेडी हूँ, लेकिन अभी जस्ट एक अपडेट निकल के सामने आ रही है, बहुत इंपॉर्टेंट, वो मैं आपको बता देता हूँ। स्पॉट करा गया है Zilla Fatu को डब्ल्यू डब्ल्यू होटल के अंदर। जी हाँ, ये इतनी मेजर अपडेट है कि मैं मिस नहीं कर सकता था, मुझे लगा इसको ऐड कर लेते हैं। तो इसके बाद आप जो आगे सुनने वाले हो ना वीडियो के अंदर, वो समझ लेना कि प्री रिकॉर्डेड वीडियो है, प्री एडिटेड वीडियो है, ये ऊपर से मैं पार्ट ऐड कर रहा हूँ। अपडेट आपको सीधा बताता हूँ, टाइम क्या वेस्ट करना, आप देख सकते हो रिपोर्ट है यहाँ पे। In recent turn of events, ringside news was sent word that Zilla Fatu was spotted at the WWE hotel before SummerSlam. This could be a big sign that the Bloodline saga will see a new member. अब बताओ, मैं आपको बता ही रहा था भाई कि Zilla Fatu जो है वो क्लीवलैंड में प्रेजेंट है, एंड अभी रिंग साइड न्यूज़ ने कह भी दिया कि डब्ल्यू डब्ल्यू होटल में प्रेजेंट थे, अभी भी होंगे क्या पता Zilla Fatu, तो हो सकता है कि Zilla Fatu आपको SummerSlam में देखने को मिले। इवन इस वीडियो में जो मैंने अभी जस्ट इससे पहले रिकॉर्ड करी, जो कि अभी आप आगे देखोगे नए सिरे से, उसमें भी मैंने इस चीज़ को डिस्कस करा है कि Zilla Fatu क्या पता आ जाए मेन इवेंट के अंदर, मेन इवेंट Overbooked होने वाला है, तो काफ़ी कुछ चल रहा है भाई। आप क्या सोचते हो कमेंट करके बताना। Zilla Fatu को स्पॉट करा गया है। साथ में भाई एक अपडेट है, फाइनल अपडेट है टिकट्स को लेके, वो मैं आपको बता देता हूँ। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो अवेलेबल टिकट्स है 1725, करंट सेटअप कैपेसिटी 56,665 की। तो डब्ल्यू डब्ल्यू लगता है भाई इवेंट जाते जाते ऑलमोस्ट खाली कर ही देगी। By the way big news यही है कि Zilla Fatu को स्पॉट करा गया। इसका मतलब 100% ये नहीं है कि Zilla Fatu होंगे ही होंगे इवेंट के अंदर, और ना ही इसका मतलब ये है कि Zilla Fatu बिना मतलब के थे वहाँ पे। क्या लगता है आपको क्या हो सकता है? बाकी अभी आप जो वीडियो देखो वो पहले से शूट की हुई वीडियो है, पहले से रिकॉर्डेड वीडियो है। मैं जल्दी जल्दी बोल के खत्म कर रहा हूँ भाई, बहुत लेट हो रहा है, ठीक है। सब्सक्राइब करना, कहीं मत जाना सब्सक्राइब किए बिना। बाकी आप पहले से रिकॉर्ड की हुई वीडियो अभी देखो। तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. तो भाई फाइनल वीडियो SummerSlam 2024 से पहले ये रही। पहली चीज, ट्विटर पे फॉलो कर लेना, because live tweeting करेंगे कल शो के दौरान, तो सब कुछ आपको पता चलेगा क्या रिएक्शन है क्या नहीं, एंड मैं भी आपके रिएक्शन जान पाऊंगा। दूसरी चीज, Whatsapp channel पे फॉलो कर लो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, because अगर लेट नाइट कोई इंपॉर्टेंट अपडेट आती है या फिर लाइनअप आती है, भाई मैच कार्ड की मैं बात कर रहा हूँ, अगर लाइनअप रिवील होता है तो वो भी मैं आपको Whatsapp channel पर बता दूंगा। ये दो चीज़ जरूर से कर लेना। एंड अभी हम लोग आते हैं पहले स्टेज अपडेट देख लेते हैं। Final Stage Update है, आप लोग देख सकते हो अपनी स्क्रीन के ऊपर। एंड स्टेडियम तो भाई बहुत ही ब्यूटीफुल है। यहाँ पे अगर डब्ल्यू डब्ल्यू चाहती तो एक रेसलमेनिया लेवल का स्टेज बना सकती थी, लेवल सबके निकलेंगे, रेसलमेनिया के लेवल का स्टेज बना सकती थी, लेकिन पता नहीं इन्होंने फिर से क्यों कॉम्प्रोमाइज़ करा। ब्यूटीफुल स्टेडियम लेकिन स्टेज कचरा। बाकी भाई कैनोपी देख सकते हो आप यहाँ पे, कैनोपी में बार बार फोकस कर रहा हूँ because weather को लेके इशूज थे, लेकिन अभी वेदर बिल्कुल क्लीन दिख रहा है एंड वेदर अपडेट भी ओके है, यानी कि अब वो दिक्कत भी नहीं है, SummerSlam इवेंट बिल्कुल फ्लॉलेस होने वाला है। बाकी अगर एंट्रेंस की बात करोगे तो शायद आपको हल्का दिख रहा हो या फिर ना दिख रहा हो, वैसे मैंने आपको दिखा के रखा है, वही अंडरग्राउंड एंट्रेंस एक तरीके से। सिंपल इन्होंने एक स्क्रीन लगा दिया है, कर्व रैंप है एंड कुछ साइड में राइट लेफ्ट में तीन तीन इन्होंने कर्व छोटे छोटे पिलर्स लगाए हैं एलईडी स्क्रीन के साथ में। तो देखते हैं उसको किस तरीके से यूज करते हैं एंड वो कैसा दिखता है। बाय the way उसमें लाइट्स भी अटैच्ड है। तो ये फाइनल आखिरी वीडियो भाई स्टेज अपडेट को लेकर एंड ये आई थी निकल के सामने, तो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में। एंड एक चांस है भाई, एक पॉसिबिलिटी है हल्की सी बिल्कुल कि Solo Sikoa एक्चुअली में कल Undisputed चैंपियन बन सकते हैं।
मे बी कल सोलो सिकोआ कोडी को बीट कर सकते हैं। अब मैं ये नहीं बात करने वाला कि अनप्रेडिक्टेबिलिटी है या फिर मैं ये नहीं कह रहा कि सरप्राइज देना चाहेंगे ट्रिपल एच, वो सब कुछ भी नहीं कह रहा मैं। मैं कह रहा हूँ कि अगर आप थोड़ा सा डेटा के हिसाब से देखो तो मे बी हो सकता है कि सोलो सिकोआ को विनर बनाया जाए। एक्चुअली हुआ क्या, ब्लड लाइन रूल्स मैच जब इससे पहले हुआ, हमें देखने को मिला वो रोमन रेंस कोडी रोड्स का, वहाँ पे कोडी रोड्स जीत गए। ब्लड लाइन रूल्स मैच में वन जीरो का स्टैट है एंड लोग इस चीज़ को पॉइंट आउट कर रहे हैं कि पहले ही कोडी रोड्स एक ब्लड लाइन रूल्स मैच जीत चुके हैं। अब ये ब्लड लाइन रूल्स मैच है तो ऑब्वियस सी बात है भाई ब्लड लाइन इसमें ज़्यादा माहिर होगी, यानी कि ब्लड लाइन के लिए एक फेवर होगा। लेकिन अगर बैक टू बैक ये खुद के ही मैचेस के अंदर हारते जाएंगे ब्लड लाइन के मेंबर्स तो फिर इस मैच का सेंस ही नहीं बनेगा। मतलब सोलो सिकोआ अगर इस बार फिर से हार जाएंगे एंड अगर वो हार जाते हैं एक और ब्लड लाइन रूल मैच के अंदर, तो देन ये सोलो के लिए तो भाई हार होगी, लेकिन कोडी के लिए टू जीरो हो जाएगा, यानी कि ब्लड लाइन खुद के ही मैच के अंदर दो बार हार गई एंड सोलो सिकोआ यहाँ पे हारेंगे तो कोडी के लिए एक पॉइंट और ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे लोगों का मानना है कि एटलीस्ट डब्ल्यू डब्ल्यू वन वन तो करेगी। मतलब ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, जो लोग नहीं समझ पा रहे मैं सिंपल बताता हूँ। रेसलमेनिया के अंदर हुआ था blood line rules match Cody Roman के बीच में, उसमें कोडी जीत गए। अब blood line rules match simple है ना भाई कि ब्लड लाइन के फेवर में ही कहीं ना कहीं जाएगा। अब उनके फेवर में जा रहा है फिर भी वो हार जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं शर्मनाक बात है। अब अगर फिर से सेम बुकिंग होगी, फिर से अगर सोलो सिकोआ हारेंगे, अगर ब्लड लाइन का मेंबर हारेगा ब्लड लाइन रूल्स मैच में ही, तो कहीं ना कहीं बिगेस्ट फंबल में से भी एक हो सकता है, बिकॉज ब्लड लाइन का आप कचरा कर दे रहे हो, मतलब आप इतना बिल्ड कर रहे हो उसके बाद कोडी के सामने ले जाके सब चकनाचूर कर देते हो। तो इसीलिए थोड़े से चांसेस हैं, बिल्कुल थोड़े से, कि मे बी सोलो सिकोआ शॉकिंगली कल जीत जाए। कुछ लोगों का ऐसा लगता है, ट्विटर पर ये बात है, ये स्टैट वाली बात है, तो मुझे लगा आपको बताते हैं। क्या आपको लगता है कि पॉसिबिलिटी है, कॉमेंट करके बताना। बहुत कम चांसेस हैं, लेकिन बिलीव मी अगर ये हो गया तो देन भाई मुझे लगता है कि लोग इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा भाई कोसने वाले हैं डब्ल्यू डब्ल्यू को, मैं बता भी नहीं सकता, बिकॉज सोलो सिकोआ को अनरियल हेट मिलती है। मैं अपने इंडिया की बात नहीं कर रहा हूँ, बाहर की बात कर रहा हूँ। एंड अगर ये चैंपियन बन गए तो देन पता नहीं डब्ल्यू डब्ल्यू का क्या होगा। अभी स्मैकडाउन में भी बन गए थे ब्लड लाइन वाले न्यू टैग टीम चैंपियंस, तो पता नहीं क्या करेंगे क्या नहीं। अभी के हिसाब से हल्की सी पॉसिबिलिटी है कि मे बी सोलो सिकोआ बन सकते हैं new undisputed champion at SummerSlam tomorrow. आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं हम लोग अपनी आखिरी स्टोरी के बारे में एंड ये है रोमन रेंस को लेके। रोमन का रिटर्न हो सकता है, यह है रैंडी ऑर्टन को लेके, रैंडी ऑर्टन अटैक कर सकते हैं कोडी पे, यह है हिकुलियो को लेके, हिकुलियो डेब्यू कर सकते हैं। बेसिकली यह है SummerSlam के मेन इवेंट को लेके एंड अपडेट का कहना है कि SummerSlam का मेन इवेंट Overbooked होने वाला है। डब्ल्यू डब्ल्यू एक आपको दिखाना चाहती है अपने प्लान को कि ब्लड लाइन रूल्स मैच जब भी होगा ये Overbooked होगा। ब्लड लाइन रूल्स मैच हुआ रेसलमेनिया के अंदर एंड कितना Overbooked था वो आपने सबने देखा। रॉक आए, जॉन सीना है, Solo Sikoa, Jimmy Uso, Jey Uso, Undertaker, लगता है कि सबको ही ला दिया डब्ल्यू डब्ल्यू ने जितने बड़े नेम्स इनके दिमाग में आए। अब ऐसे में ये सेम चीज़ आपको देखने को मिल सकती है SummerSlam में, लेकिन नेम्स कुछ डिफरेंट होंगे। रोमन के रूमर्स हैं, रॉक के रूमर्स हैं, मे बी रॉक आ सकते हैं, जिमी उसो के भी चांसेस हैं भाई, पॉसिबली जिमी उसो भी आ सकते हैं। उसके बाद जे उसो अगर आएंगे तो बहुत अच्छी बात होगी, लेकिन जे उसो के चांसेस कम है। हिकुलियो डेब्यू कर सकते हैं ब्लड लाइन के लिए, मतलब पॉसिबिलिटीज काफ़ी ज़्यादा है। Zilla Fatu भी प्रेजेंट है भाई अभी कहाँ पे, तो क्लीवलैंड ओहायो में, तो यहाँ पे भी ओवर बुकिंग करेगी डब्ल्यू डब्ल्यू। मैं ये नहीं कह रहा कि ये सब के सब आ जाएंगे, मैं ये नहीं कह रहा कि ये आएगा वो आएगा वो नहीं आएगा ये नहीं आएगा, मैं ये कह रहा हूँ कि मेन इवेंट Overbooked होगा। मे बी रैंडी ऑर्टन आपको देखने को मिल सकते हैं, वो हील टर्न कर सकते हैं, कोडी पर अटैक कर सकते हैं। एंड ये तो मुझे एक डायरेक्शन यहाँ पे क्लियरली दिख भी रही है कि कोडी रोड्स को हेल्प की नीड होगी, because blood line rules match है, तो ब्लड लाइन भाई इनको अच्छे से पकड़ के पेलने वाली है, टॉर्चर करेगी। तो कहीं ना कहीं केविन ओवेंस ऑर्टन भी आ सकते हैं हेल्प करने कोडी की, एंड ऑर्टन क्या पता भाई हेल्प करने की जगह आरकेओ लगा के चले जाए, तो मे बी ये भी एक पॉसिबिलिटी है। बेसिकली Overbooked मैच ये भी हो सकता है, एंड फैंस इस चीज़ को देखना भी चाहते हैं। रेसलमेनिया एंड SummerSlam भाई दोनों जो है ना ए, ए, बिल्कुल इक्वल दिखाना चाहती है डब्ल्यू डब्ल्यू, एंड स्पेशली अभी और ज़्यादा दिखाना चाहती है। SummerSlam 2026 आ रहा है तो वो भी टू नाइट इवेंट होगा, तो उसके लिए SummerSlam को भी ये सेम रेसलमेनिया के लेवल का बुक कर सकते हैं, अच्छी पॉसिबिलिटी है। बस स्टेज के मामले में कहीं इन्होंने थोड़ा सा वो बहुत बड़ा ह-, हक दिया है <laughs> तो ऐसे में भाई चांसेस हैं कि Overbooked होगा ये मेन इवेंट। बाकी मैं इतना एक्साइटेड हूँ, इतना एक्साइटेड हूँ कि मैं बता नहीं सकता। रेसलमेनिया, SummerSlam ये ऐसे इवेंट्स हैं कि मैं काफ़ी एक्साइटेड हो जाता हूँ एंड मेरे अंदर का वो पाँच साल पहले का डब्ल्यू डब्ल्यू फैन जग जाता है। तो इसलिए मैं कभी फंबल कर रहा हूँ वीडियोस में तो थोड़ा सा इग्नोर करना, शायद कल मैं और ज़्यादा फंबल कर सकता हूँ और गड़बड़ हो सकती है मेरे बोलने में, बिकॉज मैं एक्साइटमेंट में जल्दी बोलता हूँ भाई। एंड अगर कल कुछ बड़ा हो गया SummerSlam के अंदर तो देन भाई मैं फिर रफ्तार से जो भागूंगा ना कि रफ्तार भी फेल हो जाएगा। अभी के हिसाब से भाई इस वीडियो के लिए बस यही सारी बातें थी। अगेन रिपीटिंग, फॉलो कर लो ट्विटर पे, ज्वाइन कर लो Whatsapp channel को। कल सुबह साढ़े चार में आपको SummerSlam देखने को मिलेगा। अभी तक लाइनअप रिवील नहीं हुई है, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ बिकॉज ये आपके काफ़ी ऑब्वियस क्वेश्चन है जो कि मैं प्रेडिक्ट कर सकता हूँ कि आप कमेंट करने वाले हो। तो लाइनअप अभी तक रिवील नहीं हुई है, लेकिन एक्सपेक्टेड है कि स्टार्ट होगा शायद सीएम पंक के मैच से, शायद एक्सपेक्टेड है, कंफर्म नहीं है। एंड एंड होगा अपना कंफर्म है भाई मेन इवेंट सोलो वर्सेस कोडी का मैच। बाकी मेन इवेंट कब होने वाला है ये भी पूछेंगे आप लोग, तो चांसेस है कि साढ़े सात के बाद कभी भी आपको ये मेन इवेंट मैच स्टार्ट होते हुए देखने को मिल सकता है। अगर लंबा कार्ड है तो इवेंट लंबा जाएगा, तीन घंटे का अगर किक ऑफ शो ही है भाई तो मेन शो एटलीस्ट पाँच घंटे का होना चाहिए। अगर ये पाँच घंटे का नहीं कर रहे हैं तो समझ लो भाई कि ज़बरदस्ती बिल्कुल जल्दबाजी में किसी भी तरीके से करके निपटा के भागना चाहते हैं। एंड बस इस वीडियो के लिए ये सारी बातें थी। फॉलो कर सकते हैं मुझे इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मस्ट ज्वाइन Whatsapp channel, कोई अपडेट आएगी तो मैं आपको वहाँ पर शेयर करूंगा। कल मिलूंगा मैं आपसे अब सीधा SummerSlam के बाद। Let's hope for the best. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, see you, good night.